नमस्कार दोस्तों, मैं आप सभी का चिर परिचित दोस्त उपस्थित हूँ आप सभी की सेवा में एक बेहद ही महत्वपूर्ण जानकारी को लेकर के। जी हाँ, सिर्फ पाँच मिनट में नींद आएगी, वो भी बिना दवा के। बस अपनी कलाई के आपको कौन से बिंदु को दबाना है ये हम आपको बताते हैं। बस इसके कमाल से ही आप अनिद्रा से छुटकारा पा सकते हैं। जी हाँ, अनिद्रा या नींद का ना आना, रात में नींद ना आना अथवा रात को देर तक जगे रहने को अनिद्रा कहते हैं। इसके कारण अनिद्रा रोग का खास कारण चिंता को माना जाता है। अगर कोई व्यक्ति अति उत्तेजित है, अवसाद जैसी मानसिक बीमारी से ग्रस्त है, कैफीन जैसे उत्तेजक पदार्थ लेता है, गंदे वातावरण में रहता है, ज़्यादा मेहनत करता है, बासी और गरिष्ठ भोजन का सेवन करता है, धूम्रपान करता है, नींद की गोलियाँ लेता है, नशा ज़्यादा करता है, तो उसे अनिद्रा का रोग हो सकता है। अनिद्रा रोग का एक कारण स्नायु संस्थान की गड़बड़ी का होना भी हो सकता है। इसके लक्षणों को अब जान लेते हैं। आँखों का लाल होना, आँखों में नींद भरी होना, किसी भी काम में मन न लगना इत्यादि अनिद्रा रोग के लक्षण होते हैं। अब इसके उपचारों को आइए जानते हैं। अनिद्रा रोग को दूर करने के लिए सबसे पहले रोगी को अपनी नींद को पूरा करना चाहिए। रोगी को रात को जल्दी एक्यूप्रेशर चिकित्सा से उपचार करने के लिए हाथ की कलाई के पास तथा कंधे से छाती के पास के प्रतिबिंब बिंदुओं पर प्रेशर देना चाहिए। सुबह जल्दी उठकर व्यायाम करना चाहिए, हरी घास पर नंगे पांव चलना चाहिए, हल्के गुनगुने पानी से नहाना चाहिए, मन मस्तिष्क को शांत रखना चाहिए, रोगी के स्नायु संस्थान और पाचन तंत्र से संबंधित केंद्र बिंदुओं पर प्रेशर देना चाहिए। अगर अनिद्रा रोग का कारण मनोवैज्ञानिक हो तो किसी अच्छे मनोचिकित्सक से सलाह लेनी चाहिए। एक्यूप्रेशर चिकित्सा से उपचार करने के लिए हाथ की कलाई के पास तथा कंधे से छाती के पास के प्रतिबिंब बिंदुओं पर प्रेशर देने से तथा पैरों पर टखने से ऊपर और टखने के पास के प्रतिबिंब बिंदुओं पर प्रेशर देने से रोगी के अनिद्रा का रोग धीरे-धीरे कुछ ही दिनों में ठीक हो जाता है। प्रेशर रोगी की सहन शक्ति के अनुसार प्रतिदिन कुछ सेकंड के लिए देना चाहिए। रोगी की दोनों भौहों के बीच के प्रतिबिंब बिंदु तथा रोगी के हाथ की कलाई के पास और अंगूठे से नीचे की ओर के प्रतिबिंब बिंदु पर दो से तीन के लिए प्रतिदिन प्रेशर देने से रोगी का अनिद्रा रोग कुछ ही दिनों में ठीक हो जाता है। अनिद्रा रोग का खास कारण चिंता को माना जाता है। अगर कोई व्यक्ति अति उत्तेजित है, अवसाद जैसी मानसिक बीमारी से ग्रस्त है, अनिद्रा रोग को ठीक करने के लिए एक्यूप्रेशर चिकित्सा के द्वारा मस्तिष्क, पाचन तंत्र तथा स्नायु संस्थान से संबंधित प्रतिबिंब बिंदुओं पर कुछ दिनों तक प्रतिदिन कुछ मिनट के लिए तीन बार प्रेशर देने से अनिद्रा रोग ठीक हो जाता है। इसके अलावा हम आपको जो प्रतिबिंब बिंदु बता रहे हैं, यानी कि जो पीठ की रीढ़ के हड्डी के दोनों तरफ भाग होता है, जो उस पर नियमित रूप से आपको रोजाना प्रेशर देना है। कुछ ही दिनों में अनिद्रा रोग ठीक हो जाता है। इस प्रकार से प्रेशर देने से स्नायु संस्थान के कार्य में सुधार हो जाता है, जिसके फलस्वरूप अनिद्रा रोग दूर हो जाता है। अनिद्रा रोग का खास कारण चिंता को माना जाता है। अगर कोई व्यक्ति अति उत्तेजित है, अवसाद जैसी मानसिक बीमारी से ग्रस्त है, रात को सोने से पहले हाथ पैरों के अंगूठे तथा उंगलियों पर प्रेशर देने से नींद अच्छी आने लग जाती है। इसके अलावा दाएं हाथ की उंगलियों और बाएं हाथ की उंगलियों को आपस में जोड़कर, जैसा कि हम आपको बता रहे हैं, प्रेशर देने से अनिद्रा रोग दूर हो जाता है। इस प्रकार से चिकित्सा करने से तनाव दूर होता है, जिसके फलस्वरूप नींद अच्छी आती है। दोनों हाथों की कलाई के पास अनिद्रा को दूर करने के लिए जो प्रतिबिंब बिंदु होता है, जैसा कि हम आपको बता रहे हैं, उस पर प्रेशर देने से अनिद्रा रोग दूर होता है। यानी कि आपस में आप अगर हथेलियों को मलते भी हैं तो ये आपका कार्य होता जाता है। अनिद्रा रोग का खास कारण चिंता को माना जाता है। अगर कोई व्यक्ति अति उत्तेजित है, अवसाद जैसी मानसिक बीमारी से ग्रस्त है, अनिद्रा रोग को ठीक करने के लिए एक्यूप्रेशर चिकित्सा से उपचार करने के साथ ही कोशिश करनी चाहिए कि रात के समय में जल्दी सो जाएं तथा सुबह के समय में जल्दी उठ जाएं। नींद लाने वाली गोली का सेवन न करें, क्योंकि यदि नींद की गोली लेने की आदत पड़ गई तो इसका काफ़ी गंभीर नतीजा हो सकता है। भोजन में मिर्च मसाला कम कर देना चाहिए तथा शराब का सेवन नहीं करना चाहिए, तभी आप सुरक्षित रह सकते हैं। तो ये थी आज की जानकारी आप सभी के लिए। अगले एपिसोड में आप सभी के साथ जुड़ते हैं एक और बेहद ही महत्वपूर्ण जानकारी को लेकर के। तब तक के लिए धन्यवाद। नमस्कार दोस्तों।